Lord Dufferin भारत के गवर्नर जनरल रहे थे। Lord Dufferin एक हज़ार आठ सौ चौरासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के बाद भारत का वायसराय बनकर आया। वह एक हज़ार आठ सौ चौरासी से एक हज़ार आठ सौ अट्ठासी ईस्वी तक भारत का वायसराय तथा गवर्नर जनरल रहा था। सामान्य तौर पर उसका शासनकाल शांतिपूर्ण था, लेकिन तृतीय बर्मा युद्ध 1885 से 1886 ईस्वी उसी के कार्यकाल में हुआ, जिसके फलस्वरूप उत्तरी बर्मा ब्रिटिश भारतीय साम्राज्य का अंग बन गया। रूसी अफगान सीमा पर स्थित पंजदेह पर रूसियों का कब्जा हो जाने के कारण रूस तथा ब्रिटेन के बीच युद्ध का खतरा पैदा हो गया था। अफगानिस्तान के अमीर अब्दुल रहमान 1880 से 1901 ईस्वी के शांति प्रयास तथा Lord Dufferin की विवेकशीलता से यह युद्ध नहीं छिड़ पाया। Lord Dufferin के कार्यकाल में ही 1885 ईस्वी का बंगाल लगान कानून बना, जिसके अंतर्गत किसानों को भूमि की सुरक्षा की गारंटी दी गई थी। न्यायुक्त लगान निर्धारित कर दिया गया तथा जमींदारों द्वारा बेदखल किए जाने के अधिकार को भी सीमित कर दिया गया। किसानों के हित के लिए इसी प्रकार के कानून अवध और पंजाब में भी बनाए गए। ग्वालियर पर सिंधिया के शासन की पुनर्स्थापना भी डफरिन के कार्यकाल में ही की गई। Lord Dufferin के कार्यकाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना है 1885 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन बंबई में होना। प्रारंभ में इस अधिवेशन की महत्ता नहीं आंकी गई, लेकिन बाद में इसी संगठन के माध्यम से भारत को उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वाधीनता प्राप्त हुई। Lord Dufferin का इतिहास। Lord Dufferin का कार्यकाल 13 दिसंबर एक हज़ार आठ सौ चौरासी से 10 दिसंबर एक हज़ार आठ सौ अट्ठासी ईस्वी तक था। Lord Dufferin के कार्यकाल में तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था। तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध की विशेषताएं। तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध 1885 से 1888 ईस्वी में बर्मा के कोनबोंग राजवंश और ब्रिटिश भारत के मध्य हुआ था, जिसमें ब्रिटिश भारत की जीत हुई और बर्मा, आधुनिक नाम म्यांमार, को भारत का हिस्सा बना लिया गया था। Lord Dufferin के कार्यकाल में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 ईस्वी बंबई, आधुनिक नाम मुंबई, में की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस क्या है?
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस वर्तमान भारत की एक राजनीतिक पार्टी है, लेकिन इसके नेताओं का देश की आज़ादी में अहम योगदान था, इसीलिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इतिहास को जानना ज़रूरी है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 ईस्वी को बंबई में हुई थी और इसके संस्थापक Allan Octavian Hume, A O Hume, Dada Bhai Naoroji और दिनेश वाचा को माना जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रमुख अधिवेशन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन 28 दिसंबर 1885 ईस्वी को मुंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में आयोजित किया गया था और इसकी अध्यक्षता कोलकाता हाई कोर्ट के बैरिस्टर व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन 27 से 28 दिसंबर 1887 ईस्वी को मद्रास, चेन्नई में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता सैयद बदरुद्दीन तैयबजी, प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष ने की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चौथा अधिवेशन 28 से 29 दिसंबर 1888 ईस्वी को इलाहाबाद, प्रयागराज में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता जॉर्ज यूल, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष के द्वारा की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का बारहवां अधिवेशन 27 से 28 दिसंबर 1896 ईस्वी को कलकत्ता, आधुनिक नाम कोलकाता में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता रहीमतुल्ला सयानी के द्वारा की गई थी। इसी अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम गाया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का बाईसवां अधिवेशन 26 से 27 दिसंबर 1906 ईस्वी को कलकत्ता, कोलकाता में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी। इसी अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तेईसवां अधिवेशन 26 से 27 दिसंबर 1907 ईस्वी को सूरत में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रासबिहारी घोष के द्वारा की गई थी। इसी अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला विभाजन हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चौबीसवां अधिवेशन 29 से 30 दिसंबर 1908 ईस्वी को मद्रास, चेन्नई में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रासबिहारी घोष के द्वारा की गई थी।
इसी अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संविधान का निर्माण किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन 26 से 28 दिसंबर 1911 ईस्वी को कलकत्ता, कोलकाता में आयोजित किया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित बिशन नारायण धर के द्वारा की गई थी और इसी अधिवेशन में पहली बार जनगण मन गाया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तैंतीसवां अधिवेशन 28 से 29 दिसंबर 1917 ईस्वी को कलकत्ता, कोलकाता में आयोजित किया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता एनी बेसेंट, प्रथम महिला अध्यक्ष, के द्वारा की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इकतालीसवां अधिवेशन 26 से 28 दिसंबर 1925 ईस्वी को कानपुर में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता श्रीमती सरोजिनी नायडू, प्रथम भारतीय महिला, के द्वारा की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तैंतालीसवां अधिवेशन 26 से 27 दिसंबर 1927 ईस्वी को मद्रास, चेन्नई में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता एम ए अंसारी के द्वारा की गई थी। इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वाधीनता की मांग की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पैंतालीसवां अधिवेशन 29 से 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी लाहौर, आधुनिक पाकिस्तान में में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी तथा इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का छियालीसवां अधिवेशन 29 मार्च 1931 ईस्वी को कराची, आधुनिक पाकिस्तान में में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा की गई थी तथा इसी अधिवेशन में मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इक्यावनवां अधिवेशन 27 से 28 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को फैजपुर में आयोजित किया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी और यह अधिवेशन गांव में आयोजित किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पचपनवां अधिवेशन 23 नवंबर 1946 ईस्वी को मेरठ में आयोजित किया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता जे बी कृपलानी के द्वारा की गई थी। आज़ादी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जे बी कृपलानी, जीवटराम भगवान दास कृपलानी ही थे, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हुए एक विशेष अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा की गई थी और यह अधिवेशन दिल्ली में आयोजित किया गया था।